भाई आईटी सेक्टर का तो क्या कहना भाई, आईटी सेक्टर में।
हर दिन नई रैली आती है भाई। आईटी सेक्टर सबसे मजबूत सेक्टर माना जाता है पूरे share market का। अगर दोस्तों इसी के साथ अगर हम आईटी सेक्टर की बात करेंगे दोस्तों, तो आईटी सेक्टर में हर रोज़ एक नई रैली तो बनती है, उसी के साथ साथ हर एक कंपनी नया नया अपना अपना बिजनेस प्लान लेकर आती ही रहती है। जैसे कि अभी infosys में हाल ही में एक प्लान लाया बाय बैक का दोस्तों। इसके ऊपर जानकारी करने, डिटेल में बात करने से पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आप तक सबसे पहले मेरा वीडियो पहुँच जाए। दोस्तों अगर हम infosys के शेयर की बात करेंगे दोस्तों, infosys ने लगभग पिछले अगर पाँच साल की बात की जाए दोस्तों तो उसने नाइन लगभग 165 परसेंट का रिटर्न दिया। उसी के साथ साथ अगर दोस्तों हम बात करें वन ईयर रिटर्न की, तो वन ईयर रिटर्न में भी उसने तगड़ा मुनाफा दिया 122 परसेंट का। अगर उसी के साथ साथ अगर हम बात करें सिक्स मंथ की भी, तो दोस्तों 25 परसेंट की उसने रैली दिखाई हुई। अगर उसी के साथ साथ अगर हम बात करें दोस्तों तो 14 परसेंट की भी रैली वन मंथ में दिखाई हुई है। दोस्तों अगर हम पिछले एक साल से infosys को बाय करने के लिए कह रहे हैं, जबकि infosys था सिर्फ और सिर्फ 800 या 900 रुपए के आसपास दोस्तों, तब से इसको बताया जा रहा है कि बाय करना दोस्तों। अगर उसी के साथ साथ अगर न्यूज़ की बात करें दोस्तों, आज हाल ही में एक न्यूज़ रिलीज हुई है जो कि बायबैक से रिलेटेड है दोस्तों। देखिए दोस्तों, Infosys to being R S nine thousand two hundred crore share buyback programme from June twenty five. ठीक है दोस्तों, देश की दूसरी सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी infosys का शेयर बायबैक प्लान शुक्रवार से शुरू होगा। कंपनी इसमें one thousand seven hundred fifty rupees प्रति शेयर की अधिकतम कीमत पर 9200 करोड़ रुपए की शेयर खरीदेगी। अगर उसी के साथ साथ अगर बात करें दोस्तों, देखिए दोस्तों infosys ने अपने एक शेयर की प्राइस 1750 रुपीज़ लगी। अभी फिलहाल में उस शेयर की बात की जाए तो 1500 रुपए के आसपास चल रहा है दोस्तों। infosys ने स्टॉक एक्सचेंज के जरिए ओपन मार्केट से कंपनी के इक्विटी शेयर्स के बायबैक के लिए बुधवार को समाचार पत्रों में एक विज्ञापन के जरिए जानकारी दी थी। कल ही ये जानकारी आई थी दोस्तों। अगर उसके साथ अगर हम बात करें, the company had approve its plan its plan to buy back share maximum price 1750 per share during the during the fourth quarter result in 25। ठीक है दोस्तों, अगर 21 में देखिए दोस्तों, कंपनी ने 1750 रुपये का बाय बैक ले गया है दोस्तों। अगर और ये शुरू होगा दोस्तों 25 से, ठीक है, 25 जून से दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, अभी फिलहाल इस शेयर की कीमत है बाईस सौ रुपये, सॉरी पंद्रह सौ रुपये दोस्तों। तो ये शेयर जितना बाय बैक आया उतने तक ज़रूर दौड़ेगा दोस्तों। तीन सौ रुपये की रैली तो अभी तीन से पाँच दिन में ज़रूर आएगी दोस्तों। मैं देखिए दोस्तों, उसके साथ ही साथ बोर्ड अप्रूवल्स की भी मंजूरी मिल चुकी है। कंपनी ने बताया है कि अगर शेयर्स को मैक्सिमम buy back प्राइस से कम प्राइस पर खरीदा जाता है तो बायबैक किए, किए जाने वाली इक्विटी शेयर्स की वास्तविक संख्या अधिकतम बायबैक शेयर से अधिक हो सकती है, लेकिन यह अधिकतम बायबैक साइज का विषय होगी। ठीक है दोस्तों, ये तो अलग बात होगी। अगर उसी के साथ अगर बायबैक के लिए फंड का इंतजाम कंपनी के पास मौजूदा रिजर्व से भी होगा। infosys के बोर्ड ने अप्रैल में 15,600 करोड़ रुपए के कैपिटल रिटर्न का सुझाव दिया था। इसमें से 6,400 करोड़ रुपए का फाइनल डिविडेंड और 9,200 करोड़ रुपए का शेयर्स का ओपन मार्केट से बायबैक शामिल था दोस्तों। और वही बायबैक दोस्तों अभी आया हुआ मार्च क्वार्टर में। अगर उसी के साथ साथ अगर हम बात करें दोस्तों इसके फाइनेंशियल्स के बारे में, देखिए दोस्तों आईटी सेक्टर से बिलोंग करती है कंपनी। अगर फाइनेंस, अगर इसी का फाइनेंस तो सबसे तगड़ा होगा दोस्तों। देखिए दोस्तों मार्केट कैप भारत की तीसरी कंपनी है दोस्तों आईटी की, छः छः लाख चालीस हज़ार के आसपास का मार्केट कैप है दोस्तों। उसके साथ साथ पी रेशो भी देखा जाए तो पी थर्टी टू है। अगर उसी के साथ अगर हम इसकी सेल्स ग्रोथ की बात करें दोस्तों, देखिए दोस्तों 2017 की अगर बात करें तो 2017 में इस कंपनी ने लगभग 68,000 का सेल किया था। और अगर मार्च 21 की भी बात करेंगे दोस्तों तो मार्च 21 में लगभग इसने 100,000 करोड़, लगभग 100,000 करोड़ रुपए के सेल किया। उसी के साथ साथ अगर हम बात करें दोस्तों नेट प्रॉफिट की भी दोस्तों, तो नेट प्रॉफिट में भी बढ़िया उछाल आया हुआ है दोस्तों। देखिए नेट प्रॉफिट जबकि अगर हम 2017 की बात करें दोस्तों नेट प्रॉफिट की, तो दोस्तों देखिए नेट प्रॉफिट जो हुआ था 14,000 करोड़ रुपए के आस, 14,000 करोड़ के आसपास हुआ था। उसी के साथ साथ अगर 2018 की भी बात की जाए तो दोस्तों 2018 में भी 16, 2019, 2021 में, 21 में भी 19,000 करोड़ के इसने रिजर्व, सॉरी नेट प्रॉफिट बनाया हुआ है दोस्तों। उसी के साथ साथ अगर हम इसके रिजर्व्स और लायबिलिटीज़ की भी बात करेंगे दोस्तों, तो रिजर्व्स की, रिजर्व्स तो देखने लायक हैं दोस्तों। अगर रिजर्व्स की बात करें दोस्तों, देखिए रिजर्व्स तो 2017 से लेकर 2021 के हब ईयर टू ईयर हर ईयर बढ़ोतरी महसूस होती है दोस्तों। देखिए दोस्तों 2017 में 16,000, 67,000 के आसपास रिजर्व थी। अगर उसी के साथ साथ अगर हम 21 की भी बात करें दोस्तों तो 74 के रिजर्व हैं दोस्तों। अगर इसके साथ साथ अगर हम लोन की यानी कि लायबिलिटीज़ की बात करें दोस्तों, तो टोटल लायबिलिटीज़ जितने हैं दोस्तों उसने उसके असेट जितने आस, देखिए दोस्तों लायबिलिटीज़ यानी उसने उठाया हुआ लोन होता है और असेट यानी जो आपके पास प्रॉपर्टी है दोस्तों। इसका मतलब दोस्तों जितना उसके पास कर्जा है उतना उसके पास असेट्स भी हैं दोस्तों। तो इस वजह से कंपनी डेप्ट फ्री कंपनी है दोस्तों और भारत की सबसे बड़ी तीसरी कंपनी जो कि डेप्ट फ्री कंपनी है दोस्तों। इसमें इनमें मतलब अभी बायबैक आया हुआ तो रैली तो तय है दोस्तों। उसी के साथ साथ अगर बात करें दोस्तों इसके टारगेट की, तो infosys का जो टारगेट है ना दोस्तों वो मतलब कई लोगों ने दिया है, उसमें से मैं सिर्फ एक दो लोगों का ही बताने वाला हूं दोस्तों। देखिए दोस्तों, infosys का टारगेट तो one hundred one thousand seven hundred का शेर खान ने टारगेट दिया। उसी के साथ साथ अगर हम मोतीलाल ओसवाल की भी बात करें तो उन्होंने भी 1700 का ही टारगेट दिया हुआ है दोस्तों। और उसी के साथ साथ अगर आईसीआईसीआई का भी हम सोचेंगे तो उसने भी one thousand sorry one thousand eight hundred का उसने टारगेट दिया हुआ है दोस्तों। अगर उसकी बैलेंस शीट भी तगड़ी है दोस्तों और रैली तो तय है दोस्तों। तो इसमें शेयर में निवेश करना चाहिए, यानी अपनी खुद की रिसर्च करना दोस्तों। और एक बात ज़रूर ध्यान रखिए, आईटी सेक्टर है दोस्तों, आईटी सेक्टर में हर रोज़ एक नया प्लान आता ही रहता है और नई रैली बनती ही रहती है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, अपना खुद का रिसर्च करना और फिर ही इन्वेस्ट करना। किसी ने बोला है तो ब्लाइंडली सोच के कभी भी निवेश मत करना दोस्तों।